कपास इंडस्ट्री अधिकारियों का कहना है कि कारोबारियों द्वारा बेंचमार्क यूएस futures पर भारी प्रीमियम लेने के कारण कपास का निर्यात कम होना शुरू हो गया है। स्थानीय कपड़ा मिलों की ओर से मजबूत मांग और उत्पादन कम रहने की उम्मीद के बीच ऐसा हो रहा है। विश्व के सबसे बड़े कपास उत्पादक भारत द्वारा ज्यादा प्रीमियम मांगने से बांग्लादेश, वियतनाम और चीन जैसे एशियाई खरीदार अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीकी देशों जैसे अन्य आपूर्तिकर्ताओं से खरीद बढ़ाने को बाध्य हो सकते हैं। मुंबई के कारोबारियों का कहना है कि निर्यात अलाभकारी है। हम बहुत थोड़ा माल बांग्लादेश को बेच रहे हैं, लेकिन अन्य खरीदार नहीं खरीद रहे हैं। वैश्विक ट्रेडिंग फर्मों के डीलरों ने कहा कि भारत के कपास की पेशकश जनवरी और फरवरी की शिपमेंट के लिए बांग्लादेश के खरीदारों को 135 सेंट प्रति एलबी के भाव के करीब की जा रही है, जो यूएस futures से करीब 20 सेंट ज्यादा है। सामान्यतया भारत यूएस futures पर 5 से 10 सेंट्स पाउंड प्रीमियम लेता है। वही माना यह जा रहा है कि रिकॉर्ड घरेलू कीमतें 30 सितंबर को समाप्त होने वाले 2021 से 22 विपणन वर्ष में निर्यात को प्रभावित कर सकती हैं। साथ ही अनुमान लगाया जा रहा है कि खरीदारों द्वारा प्रतिस्पर्धी आपूर्तिकर्ताओं का रुख करने के कारण भारत इस साल महज 40 लाख गांठ निर्यात करेगा, जबकि पिछले साल 78 लाख गांठ का निर्यात हुआ था। डीलरों ने कहा कि भारतीय मिलों ने अब तक इस सीजन में 18 लाख गांठ का निर्यात किया है और जनवरी और फरवरी में 10 लाख गांठ का निर्यात और हो सका है। कुछ डीलर्स का कहना है कि बांग्लादेश के कुछ खरीदार ही भारतीय कपास के लिए ज्यादा कीमत दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें तत्काल इसकी जरूरत है और वे सुनिश्चित डिलीवरी चाहते हैं। भारत से बांग्लादेश भेजा जाने वाला करीब आधा कपास भूमार्ग से जाता है, जिससे प्रतिस्पर्धी आपूर्तिकर्ताओं की तुलना में शिपमेंट ज्यादा विश्वसनीय हो जाता है। बांग्लादेश अमेरिका से भी कपास खरीदता है, लेकिन अमेरिकी कपास की फसल मार्च के बाद ही उपलब्ध हो सकेगी और समय से माल आने की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि कोविड की नई लहर के कारण मजदूरों की कमी हो गई है। भारत का कपास उत्पादन 2021 से 22 विपणन वर्ष में 340 लाख गांठ घट सकता है, जो एक साल पहले की तुलना में करीब चार प्रतिशत कम है। और कम उत्पादन का असर हाजिर बाजारों में दिख रहा है और रोजाना कारोबार की मात्रा घटकर एक लाख पचहत्तर हजार गांठ के करीब है, जबकि सामान्यतया साल के इन महीनों में दो लाख पचास हजार लाख गांठ का कारोबार होता है। डीलर्स का कहना है कि किसानों को पता है कि फसल कम है। भविष्य में दाम बढ़े के अनुमान में वे धीरे धीरे स्टॉक जारी कर रहे हैं। गुजरात के अहमदाबाद के यार्न विनिर्माता का कहना है कि भारत की स्पिनिंग मिलें आक्रामक रूप से कच्ची कपास खरीद रहे हैं, क्योंकि यार्न की निर्यात मांग ज्यादा है। Bureau report, Market Times TV.